प्रतेशेल समाजवादी पार्टी की मेरट मंडल प्रभारी मरगूब त्यागी ने बुलंद शहर आबिद अली राणा के घर पर पार्टी के कारेकरताओं से भेट की इस दौरान उन्होंने कहा कि आबिद अली राणा को जिले में बड़ी जिम्मदारी दी जाएगी वहीं य योगी सरकार विकास के नाम पर पूरी तरह से ठप हो चुकी है अगर अपराद की बात की जुआ है तो सरकार ने उताप्रदेश के युवाओं को बेरोजगार बना दिया है जो से युवा गलत दिशा में चल पड़े हैं इसकी जिम्मदार खुद योगी सरकार है उताप्र पर भी आंदूलन नहीं करते हैं प्रगती शेल समाजवादी पार्टी नेता शिफपाल सिंग यादा वह हक की लड़ाई लड़ते हैं और हम कारे करता हक की लड़ाई के लिए सड़कों पर उतरेंगे लोगों को न्याय दिलाएंगे हिंदू मुसलिम को आपस में लड़ा क कर गंदी राजनीती की जा रही है गाय के ना पर बेगुनहा लोगों की हत्या की जा रही है किसान भूका मर रहा है लेकिन सरकार के घुटाले बाजनेता और मंत्री घुटाले बाजी से बाज नहीं आ रहे हैं कि महांबत आपित राणा के आवास पर प्रिगतिश्विल समाथपादी पार्टी की मेरे मंदल प्रिवारी डॉक्टर मर्गूप्तियागी जी ने यहां पर पार्टी कारे करता हुआ की असाभा का आजन किया जिसमें लोग का एजन्डा सिर्फ पार्टी को मजबूत ही पि सर्कार इन्हों बाते कि यहां पर सब्सक्षार मुक्तप्रदेश होगा और महीला आपरात के मामले देखा जाए तो महीला आपरात बिल्कुष शक्चा मुक्त ऑप जाएगा और विकास की गंगा की लहर बढ़ जाएगी हम जानना चाहतें कि वाकई सचमुच उत्तर ये तो पूरा तरबर्देश के अंदर धहस्ता चाथ बहुत तेजी के साथ बनता जा रहा है उस्तर प्रमधेश अपराधी करना के अंदर पूरे देश में नुम्र बनता जा रहा है चिरायन कंट्रोल नहीं हो रहा लूट लगतार दिन बढ़ती जा रहे हैं रेप की प्रदेश पूरी तरह से जंगल लाज में तब्दील हो चुका है अगर जैसे कि आप बता रहे हैं कि कि अगर उत्तार पृण बनाय जाएं सडक में घोटाला बहाईयों के अंदर बहाईयों के अंदर गोटाला कोई एक डिपार्टमेंट ऐसा नहीं है जहां पर घोटाले ना कि गाजयबाद की मेर भाच्पागी मेर गाजयबाद से सांसक भाच्पागे गाजयबाद से बिदायर भाच्पागे